अस्सलाम वालेकुम, good morning and welcome back to my channel. I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। आज है सैटरडे मींस वीकेंड और वीकेंड के दिन मैं आज कुछ स्पेशल बनाऊंगी लंच में, जो कि है हरे मसाले का फ़िश पुलाव। ये बहुत ही यूनिक सी एक रेसिपी है और हमारी कम्युनिटी में ज़्यादा बनाई जाती है। और दूसरी चीज़ ये कि मैं आज आपको बताऊंगी कि आपको fresh and pure milk Dubai में कहाँ से मिल सकता है। तो वो मिल्क आप ला सकते हैं, उसको आपको बॉईल करना होता है, तीन दिन में कंज्यूम करना होता है और आपको उसमें से बिल्कुल वैसी ही malai मिलती है जैसी हमें इंडिया में मिलती है। तो आ, फ़िश भी मैंने डिफ्रोस्ट करने के लिए रख दी है। अब हम ब्रेकफास्ट करेंगे। ब्रेकफास्ट के बाद लंच की रेसिपी आपसे शेयर करूंगी और लंच करने के बाद हम निकलेंगे कैटल मार्केट की तरफ। तो चलिए फिर।
तो ये है इसके इंग्रेडिएंट्स। तो आपको हरा धनिया लगेगा, अगर आपके पास छोटा बंच है तो आप दो लेंगे और अगर बड़ा बंच है तो एक। फिर उसके बाद ये साबुत ज़ीरा, साबुत धनिया, लहसुन ढेर सारा और हरी मिर्ची आप अपनी स्पाइसीनेस जितनी पसंद करते हैं उतना आप एडजस्ट कर सकते हैं। हम लोग मीडियम स्पाइसी खाते हैं तो मैंने इसके अंदर छः से आठ ग्रीन चिलीज़ लिए हैं और ग्रेटेड कोकोनट लगेगा और इन सबको हम अच्छे से पीस लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने ना ड्राई जो मेरे पास था मसाला जो कि था ज़ीरा और साबुत धनिया, उसको मैंने पहले अच्छे से ग्राइंड किया है और उसका पाउडर बना लिया है। और फिर इसके बाद में जो गीले इंग्रेडिएंट्स है ना, जैसे कि खोपरा, कोथमीर, लहसुन और हरी मिर्ची, ये सब डाल के फिर हम इसका एक पेस्ट बना लेंगे। पानी ऐड करते जाएंगे जैसे जैसे आपको लगेगा कि मसाला हमें इतना रनी टेक्सचर नहीं चाहिए पेस्ट का और ना हमें एकदम थिक टेक्सचर चाहिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने ग्राइंड किया है, मुझे लगा ग्राइंड नहीं हो रहा था तो मैंने बिल्कुल थोड़ा पानी ऐड किया है ताकि जो कंसिस्टेंसी है वो एकदम लिक्विड ही ना हो जाए। और ये मसाला हम अच्छे से पीस के साइड में रख देंगे। अब ये यूज़ करेंगे हम करी के लिए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो पहले मैंने एक कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में मैं डालूँगी ऑयल। ऑयल और आप जो है जितना आप पसंद करते हैं उतना आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने कम से कम ये तीन खाने के जो चम्मच होते हैं ना उतना ऑयल डाला है और ऑयल के गर्म होने का वेट किया है। जैसे ही ऑयल गर्म हो गए थे मैंने उसके अंदर कड़ी पत्ते ऐड किए थे और उसके बाद ये जो पेस्ट हमने बनाया था ना, अभी आपको इसका जो थ्री फोर्थ हिस्सा है वो करी में डाल देना है, मतलब सालन में डाल देना है। और वन फोर्थ जो हिस्सा है वो आपको बचा के रखना है क्योंकि आपको वो यूज़ करना होता है राइस में। राइस भी फ्लेवर वाले बनते हैं इसमें।
तो देखिए मैंने थोड़ा सा जो है बचा के रख दिया है साइड में राइस के लिए और ये मैं अभी अच्छे से भूनना शुरू करूँगी। आपको बहुत अच्छे से ये करी की भुनाई करनी है, ये पेस्ट अच्छे से भुनेगा तभी ही इसका जो है फ्लेवर निकल के आएगा बाहर। तो अब मैं इसको अच्छे से स्टर करूँगी और वेट करूँगी इसके अच्छे से भूनने का। जैसे इसमें थोड़े बबल्स आना शुरू हो गए तो मैंने इसमें ढक्कन ढक दिया है और इसको पकने के लिए छोड़ा है 10 से 15 मिनट। फिर जब मैंने ढक्कन हटाया और देखा तो ऑयल सेपरेट हो चुका था। इसका मतलब ये है कि आपकी जो ग्रेवी है वो बहुत अच्छे से भुन चुकी है। अब मैं इसे एक बार फिर स्टर करूँगी और फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी नमक। तो ये मैंने ऐड कर दिया है नमक। नमक भी आप अपने जो टेस्ट के मुताबिक ऐड कर सकते हैं और फिर इसको भी मैं अच्छे से भून लूँगी फिर से। जितना आप इसको मिलाते जाएंगे, भूनते जाएंगे, उतनी ज़बरदस्त आपकी ये ग्रेवी तैयार होगी। फिर यहाँ पे मैंने फेंटा हुआ दही लिया है, वो भी I think चार टेबल स्पून के करीब है। आपको अच्छे से फेंट कर ऐड करना है, बिना उसको फेंटे हुए मत ऐड कीजिएगा। और दही को भी मैंने अच्छे से करी के साथ मिक्स कर दिया है और अभी इसको भी मैं ढक कर पकाऊंगी तकरीबन दस मिनट, दस से बारह मिनट तक इसको मैं ढककर पकाऊंगी। अब देखिए ढक्कन हटा दिया है मैंने। जो दही का पानी होता है वो भी पूरा एब्जॉर्ब हो चुका है और दही भी जो ये सालन में बहुत अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ नींबू के फूल, इसको लेमन सॉल्ट भी बोलते हैं। तो उससे जो जो है ना खटास बहुत अच्छी आती है ग्रेवी में। थोड़ी सी खटास चाहिए हमें, तो मैंने बिल्कुल थोड़ा ऐड किया था। और ये मैं ऐड कर रही हूँ फ़िश, जो कि मेरे पास है पापलेट fish. पापलेट मीन्स वाइट पॉम्फ्रेट, उसको मैं ऐड कर रही हूँ। मेक श्योर कीजिए कि आपकी मछली जो है वो फ्रेश हो और अच्छे पीसेस में कटी हुई हो। तो ये मैं फ़िश ऐड करके इसको बहुत हल्के हाथ से इसको मिक्स करूँगी क्योंकि फ़िश टूट सकती है। अभी मुझे जितनी ग्रेवी चाहिए मैंने उतना पानी ऐड किया है ये सालन में और इसको भी मैं ढककर पकाऊंगी जब तक कि फ़िश जो है ना अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। मगर आप उसे ओवर कुक मत कर देना क्योंकि फिर फ़िश आपकी जो है ना एकदम रबरी हो जाएगी और कड़क हो जाएगी। अब राइस की तरफ आते हैं। राइस भी जो है वो फ्लेवर वाले बनेंगे। तो राइस के लिए मैंने तेल लिया है। आप जो है ना तेल की जगह घी भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है पुलाव में, मगर मैंने यहाँ पे ऑयल यूज़ किया है। अब उसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ ये गरम मसाले जो कि है ज़ीरा, लौंग, काली मिरी। फिर मैंने ऐड की है दो इलायची। अगर आपके पास बड़ी इलायची है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, मेरे पास नहीं थी तो मैंने ऐड नहीं की है। फिर इसके अंदर मैंने ऐड किए हैं बे लीव्स और छोटी सी दालचीनी का टुकड़ा।
उसके बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और फिर मैं ऐड करूँगी ये जो मसाला हमने जो पेस्ट बनाया था, जो मैंने आपको कहा था कि आप थोड़ा साइड पे रख देंगे राइस के लिए, वो वाला पेस्ट है ये सेम जिससे हमने सालन बनाया है। तो वो पेस्ट को भी मैं अच्छे से भून लूँगी, लेकिन उसको इतना ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं होती है पुलाव में, ग्रेवी में आपको ज़्यादा भूनना होता है। फिर राइस के लिए उतनी भुनाई की ज़रूरत नहीं होती। फिर मैंने इसके अंदर ऐड किया है नमक। नमक भी आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें ऐड करेंगे और इसके अंदर ऐड कर देंगे पानी। आपका जो प्रपोर्शन होता है चावल और पानी का, वो आप ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने लिए थे two and half cups of rice, जिसके लिए मैंने ऐड किया है फाइव कप्स ऑफ वाटर। अब यहाँ पे मैंने बासमती राइस ऐड किया है, जो मैंने पहले से ही थर्टी मिनट्स पहले भिगो के रखा था। अब उसको ऐड करने के बाद मैं इसे अच्छे से मिलाऊंगी और मिलाने के बाद थोड़ा जब पानी सूखने लग जाएगा, जैसे हम बिरयानी को दम देते हैं उसी तरह से हम ये पुलाव को दम दे देंगे और थोड़ी देर में ये रेडी हो जाएगा। तो 20 मिनट दम देने के बाद ये देख सकते हैं आप, चावल या पुलाव बनकर रेडी है और एक एक चावल एकदम खिला खिला बना था और बहुत ही फ्लेवरफुल बना था। तो अब मैं आपको दिखाऊंगी सर्व करके। तो हम पता नहीं इसे पुलाव, फ़िश का पुलाव क्यों कहते हैं, क्योंकि इसकी तो ग्रेवी भी अलग होती है और इसका जो राइस भी अलग होता है, लेकिन हम बचपन से इसको फ़िश का पुलाव ही बोलते आए हैं। तो अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करना, बड़ी ही यूनिक रेसिपी है और बहुत मस्त बनती है।
तो हम लोग रेडी हो चुके हैं और ऑन द वे है अभी और जा रहे हैं भैंस के तबेले की तरफ लेने के लिए गाय का दूध।
तो ये मदीना मॉल है नहदा में या गिसैस में, कुछ लोग इसे नहदा कहते हैं, कुछ लोग गिसैस कहते हैं। तो ये मदीना मॉल के बिल्कुल ऑपोजिट साइड में आप जाएंगे और जाते ही आपको बोर्ड दिखाएगा कैटल मार्केट, तो बस वहीं से आपको एंटर हो जाना है और बस आप देखते रहिए डायरेक्शंस।
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with
तो आ गए हैं हम।
मिल्क लेने के लिए। और ये जो आप देखे हैं शॉप नंबर ट्वेंटी, सईद सलीम नाम से है ये शॉप। हम यहीं से आकर जो है गाय का दूध लेते हैं। आने से पहले हम उनको कॉल कर देते हैं तो वो जो है एक गाय हमारे लिए रख देते हैं और फिर हम वहाँ जाके मिल्क ले लेते हैं उसका। वो आपके सामने दूध निकाल के देता है और बिल्कुल प्योर एंड फ्रेश मिल्क होता है ये। यहाँ पे आने का बेस्ट टाइम होता है between three to four in the afternoon. तो अगर आप तीन से चार बजे के बीच में आते हैं तो वो परफेक्ट टाइम होता है यहाँ से आके दूध लेके जाने का। तो जैसे कि आपने देखा कि इन लोगों ने कैसे आपके सामने बिल्कुल फ्रेश मिल्क निकाला है और आपको ये कुछ इस तरह की बॉटल में पैक करके देते हैं। वहीं से मैं देसी अंडे भी लेके आती हूँ घर पे और ये मिल्क जो है ये थ्री लीटर मिल्क होता है और बिल्कुल फ्रेश होता है, कोई मिलावट नहीं होती, इसमें कोई पानी नहीं होता। लेकिन ये है कि जब आप ये मिल्क लेके आते हैं तो आपको इसको फ़ौरन गर्म करना होता है और मैक्सिमम आपको ये दूध जो है ना वो चार दिन में कंज्यूम करना होता है। अब मैं आपको बताऊंगी कि malai बनाने का क्या तरीका होता है। तो दूध को मैंने एक तपीले में निकाल लिया है और इसको मैं एक बॉईल दूंगी। जैसे ही इसको बॉईल आ जाएगा मैं इसकी फ्लेम को बिल्कुल लो कर दूंगी और पंद्रह से बीस मिनट इसको मैं और उबालूंगी। तो पंद्रह से बीस मिनट उबालने के बाद मैं इसका फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इसको ढककर रूम टेम्परेचर पे छोड़ दूंगी। बाकी का प्रोसेस मैं आपको बाद में बताती हूँ।
तो दूध बॉईल कर लिया है मैंने और उसको रूम टेम्परेचर पे छोड़ दिया है और हम लोग तैयार होके अब फिर से जा रहे हैं थोड़ा बाहर डिनर करने के लिए और थोड़ी Grocery shopping करने के लिए। और मुझे ये लड़का बहुत सता रहा है क्योंकि ये रेडी हो चुका है जाने के लिए और ये लोग वेट कर रहे हैं मेरे लिए।
तो मेरा फर्स्ट स्टॉप था अल आदिल, जहाँ से मैं हमेशा चावल लेती हूँ। मैं दो तरह के चावल लेती हूँ यहाँ से, एक होता है सूरती कोलम डे टू डे यूज़ के लिए और एक होता है बासमती राइस जो कि मैं पुलाव और बिरयानी के लिए यूज़ करती हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त इनके राइस होते हैं। फिर वहाँ से निकलने के बाद हम लोग आ गए थे केयर फोर में थोड़ी सी और शॉपिंग करने के लिए, जैसे मिल्क, दूध और बच्चों के टिफ़िन बॉक्स के लिए ना मैं ये cucumber, baby tomato, strawberry, berries वगैरह सब लेती रहती हूँ क्योंकि मेरे बच्चे ये खाना बहुत इंजॉय करते हैं। थोड़े फ्रूट्स भी लेना था मुझे यहाँ से तो वो भी मैंने ले लिए हैं। तो काफ़ी अच्छा सिलेक्शन होता है केयरफोर में और मिल जाती है सारी चीज़ें। तो वहाँ से हमने ट्रॉली भर ली थी, बच्चों ने अपने स्नैकिंग के लिए भी कुछ चीज़ें ली थी, हमने खजूर भी लिए थे वहाँ से। और ये फिनिश करके अब हम जा रहे थे, बच्चों को चीज़ फ़तायर खाना था डिनर के लिए, तो हम उनको ले गए थे चीज़ फ़तायर खिलाने के लिए, जो कि बहुत ही टेस्टी था। अगर आपके बच्चे भी चीज़ फ़तायर शौक़ से खाते हैं तो आप ये अल अमोर में आ सकते हैं चीज़ फ़तायर के लिए। इसके साथ चिकन भी था अंदर, चिकन एंड चीज़ फ़तायर था और इसका टेस्ट हम सबको बहुत ही ज़बरदस्त लगा। हमारा मन था चाट खाने का तो हम लोग आ गए थे बर Dubai. बर Dubai से मुझे malai के लिए सुबह पाँव भी लेना था तो वो भी मैंने ले लिए और हमको खाना था पाव भाजी। तो ये पाव भाजी सच में मगर बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। ये रघुवंशी करके कोई रेस्टोरेंट है बर Dubai में, बहुत ही डिसअपॉइंटिंग था इनका खाना। वेट भी बहुत करना पड़ा और खाने में भी कोई ख़ास फ्लेवर नहीं था, तो पूरा फ्लॉप शो था। और अब हम जा रहे हैं घर की तरफ।
आ गए हैं हम घर और बहुत थक चुके हैं। सुबह से लेके रात तक जो था दिन बहुत बिज़ी था और जैसे कि आपने देखा डिनर डिनर भी उतना कुछ ख़ास नहीं था। और अब मैं आपको दिखाऊंगी जो मैंने Grocery की है वो, और साथ में जो मैंने मिल्क को रूम टेम्परेचर पे रखा था उसको भी मैं रेफ्रिजरेटर में रख दूंगी। और ये व्लॉग कंटिन्यू होगा कल सुबह तक, तो मैं आपको दिखा पाऊँगी कि malai कैसी बनी है और वो malai को हम पाँव के साथ कैसे खाते हैं। तो शब्बा खैर, गुड नाइट। अब आप देखेंगे मेरा Grocery का जो मैंने शॉपिंग की थी वो दिखाऊंगी और फिर सीधा मिलूंगी आपसे सुबह में। जब तक के लिए गुड नाइट, टेक केयर, शब्बा खैर, सी you in the morning.
ये है रेड चिली पाउडर क्योंकि ये ख़त्म हो चुके थे। ये सारा सामान वो है जो मैंने कैरफोर से लिया है, बच्चों के लिए कुछ फ्रूट्स वगैरह, योगर्ट, मिल्क, खजूर। और ये हम जब बर Dubai गए थे तो मैंने वैभव से पाँव लिए हैं क्योंकि सुबह में malai के साथ खाना है। ये बच्चों के थोड़े से स्नैक्स है, उसी के साथ ये थोड़ा क्रोजोन है। अलादिल से मैंने राइस लिए हैं क्योंकि मैं हमेशा अपने राइस अलादिल से लेती हूँ। एक है बासमती और एक है सुरती कोलम। और ये थोड़ा सा नॉनवेज लिया था मैंने, नॉनवेज मैंने लिया है करामा मार्केट से। तो ये मटन है, चिकन है और थोड़ा सा खीमा है। उसके बाद मैंने थोड़े से फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स लिए हैं, मैंगो, एप्पल, बनाना, तुरई, टमाटर, ये है हरा धनिया, ये है कोकोनट और थोड़ा सा ये और थोड़ा वेजिटेबल।
तो ये थी सारी Grocery shopping. और अब जब मिल्क था, रूम टेम्परेचर पे जो मिल्क था उसको भी मैं अब फ्रिज में रख दूँगी overnight.
Approximately 10 hours later.
Good morning everyone. तो आप देख सकते हैं ये malai कितनी ज़बरदस्त और कितनी थिक ये malai बनी है। तो बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे हम इंडिया में हैं और ये malai वहाँ की है, लेकिन ये Dubai की है। तो आप लोग भी ज़रूर ऐसी malai ट्राई कीजिए, बहुत ही ज़बरदस्त थी ये malai. और अब मैं यहाँ पाँव गरम कर रही हूँ, थोड़े से सेक रही हूँ malai के साथ खाने के लिए। और एक तरफ मेरी चाय भी तैयार है बनके। अब हम बैठेंगे ब्रेकफास्ट करने के लिए।
तो हो चुका है हमारा ब्रेकफास्ट ख़त्म और हमने malai पाव को बहुत इंजॉय किया। अगर आप भी Dubai में हैं तो ज़रूर कैटल मार्केट विज़िट कीजिए और वहाँ से फ्रेश मिल्क लाकर ऐसी फ्रेश malai बनाइए और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कीजिए। तो अगर आपको मेरा ये वाला व्लॉग पसंद आया है तो please like, share and subscribe to my channel. मिलेंगे नेक्स्ट टाइम। अल्लाह हाफिज़।